हालो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोन तथा व्यसनमुक्ति तग्य हूँ महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ हमारा हॉस्पिटल है जहां मांसिक रुखन तथा व्यसनी लोगों को रिष्षिदारों के साथ में भरती करते हैं और उनका यलाज करते हैं और दुसरा हॉस्पिटल है जहां मांसिक रुखन तथा व्यसनी लोगों को बिना रिष्षिदार हम भरती करते हैं उनका यलाज करते आज मैं आपको बताने वालो हमारे पास में जो commonly patient जो आते हैं उसमें की एक जो बीमारी उसके बारे में उसको हम बोलते है panic attacks panic attack मतलब अती भहंकर भी थी अती भहंकर डर और उसका एकदम जटका आना अती भहंकर डर का इसको बोलते पेनिक एटेक तो पेनिक आटेक जो है वह मानसीक बिमारी में आ सकते हैं कि इसको मानसीक बिमारी उसमें पेनिक आ रहे हैं और मानसीक बिमारी के अलावा भी यह जो फोबिया जै अलग-अलग social phobia जो है मतलब सामाजिक city में जाने का डर या specific कुछ तो भी phobia देखा दे घटना एका दे प्रसंग जो है उसका डर या post-traumatic stress disorder जो है कोई trauma हो गया वहाँ से डर तो ऐसे अलग-अलग जो बिमारियां उसमें भी panic attack आता है मतलब एक जो है वो मांसिक बिमारी में आता है और दूसरा panic disorder जो है जिसमें specific phobias है या post-traumatic disorder है उसमें panic attack आ सकता है वो एक दसेक मिटका रहता है 10 minutes और अधी भेंग कर डर पहुच जाता है डर रहता है अभी इसके पीछे psychology क्या है लोग होता क्यों है ऐसा ही तो ऐसा दिखाए दिया है कि जो लोग गुसा सहन नहीं कर सकते वह लोग गुसा उनको जल्दी आ जाता है कोई चीज छोटी मुट जल्दी रहें उसको गुसा आ जाता है तो उनको पैनिक आटक आते रहते ज्यादा ज्यादा आने का संभव है ऐसा नहीं कि आता ही करके दूसरा कारण है कि जीवन के महत्पुण व्यक्ति से शारिक तता मांसिक दूश्ठी से दूर होना मतलब मा या पिताशी से बच्चा तो दूर हो रहा है एक तो वो इमोशनले दूर है भावने के दुछी से दूर है या फिजिकली शारेक दुछी से भी वो दूर कहीं है और वो एक कारण हो सकता है पैनिक अटक के साइकोलोजी के बारे में तीसरा है कि खुद के उपर बहुत बड़ी एक खादी जिम्मेदारी आ जाना जिसमें व्यक्ति को लगता है कि मैं जिम्मेदारी सहन नहीं कर सुकूंगा तो एक साइकोलोजी उसके हो सकती है पैनिक अटक आने की फिर नेक्स है कि माबाप बहुत गुस्ते वाले रहना माबाप ने बहुत बच्चे के दिमाग में डर बिठाना उनके बारे में बहुत गुस्ते वाले रहना माबाप के सामने बच्चा एक्स्प्रेस नहीं होता खुला बात नहीं कर सकता खुला काम नहीं कर सकता ऐसे लगता है कि माबाप के सामने जखड गया है बहुत डरा हु हो जाएंगा कि मैं मेरे माबाप से अलग हो जाओंगा तो ऐसे कारण यह दिर है तो यह पैनिक एटेक होने की संभान है लोगों में जादा है अभी हमको यह देखना है कि इसका डाइगनोसिस कैसा करना मतलब पैनिक एटेक जब आता है तो डर शुरू होता है और कुछ मिनिट के अंदर इतना बढ़ जाता है हो कि दस मिनिट के अंदर पूरा उसका मतलब फुल ब्लॉन बोलते हैं इसा उसका सिंटम दिखा जाता है पूरा का पूरा दिखा जाता है एकदम दस मिनिट में इतना साल जादा हो जाता है कि कंट्रोल के बाहर हो जाता है इतना वार निकल रहा है जिससको बोड़ inclined रहे कि जिसको करना, अरना इतना ज़ादा डर नमबर दो बहुत जादा पसे लावना एक चूने पूरा बदन कापता है, हाथ पेर कापता है, बहुत जाथा डर उसको लगा हुआ ऐसा दिखता है, फिर छोड़ी-छोड़ी सांस लेता है, ऐसा लगता है कि सांस उसको पूरी नहीं मिल रही है, उसको बार-बार ऐसी छोड़ी-छोड़ी सांस लेनी पड़ रही है, सांस कम प साथ वा जी मचलाना ऐसा नौशया लगता है उंटी हो जाएंगी या पेट में ऐसा कुछ सभी घडबड लगती है पेट में गोला आगे ऐसा लगता है आठवा चक्कर आना चक्कर लगता कि पूरा घुम रहा है या खुद का बैलेंस जा रहा है खुद गिर जाओंगा ऐसा या स्तीर ने रहना या आखों के सामने अंधेर आ जाना नौवा जो है वह एकदम ऐसे जगह लगना ऐसा लगना कि अपने एकदम नहीं जगाए हुए और या आपन नहीं वेक्ति कुछ तभी हो गए गया और नहीं जगह आगए कि जगह को नहीं पहचानना दस्वा जो है वह है कि अपने खुद के ऊपर का कंट्रोल निकल जाएंगा ऐसा लगना या मैं पागर हो जाओंगा ऐसा लगना ग्यारवा है कि अभी मेरे को अभी मैं मर जाओंगा मतलब इतना सारा डर लगता है कि अभी मौत आने वाली अभी मर जाओंगा ऐसा लगता उसको जो बारव लगना है मतलब ऐसे जो टेरा लक्षान में वधाया तो यह तेरा लक्षान में से चार लक्षान है और एकदम चालू होने के पात में गतम दस मिरीट में जोर से वह 10 मिट के अंदर ये पूरे लख्षन आ रहे है तो समझना कि इसको पैनिक अटेक हुए और वह एटयु काम हो जाना है उसके सेंसेशंसलीे है तो वह हर दम कइसे में रखना इसा कुछ एड़का है और एकन नहीं है करके रिलायकसेशन टेक्निक है शीलिदory हो उसको सेस्षन लेता हो अलग-अलग और खुOh वो attack का तिवरत आजाए वो कम करना तो relaxation technique सीखना पड़ेंगा self hypnosis सीखना पड़ेंगा उसके relaxation होते है आपको ऐसा कुभी कुछ लगा तो कभी भी हमको संपर्क करो वो सीखना पड़ेगा मेरे अलग-अलग videos hypnotherapy के बारे में वो भी आप देख सकते है और self hypnosis करके वो attack को आप ठाल सकते है या attack आगया तो उसमें से चुटकारा पा सकते है हमारा जो उद्धिष्ट है वो ऐसा है कि सब के लिए मानसिक स्वास्ति है और वेसल मुक्त भारत आप मैंसे ऐसे कुछ लोग होंगे जिनके बहुत सारे दोस्त होंगे जिनको ऐसा attack आता है तो उनको जरूर वीडियो शेर करो उनको इसका फायदा होंगा और हमारा जो मिशन उसमें आपका हाथ लग जाएगा आपको अच्छा लागा तो जरूर ये वीडियो लाइक करो, सब्सक्राइब करो शेर करो और जो बेल आती है ना उसके उपर भी क्लिक करो ताकि मेरे जो वीडियो में हरदम डालता हूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आ जाएगा और आप वीडियो देख सकेंगे So, thank you very much Bye झाल, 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 झाल